हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप अच्छे होंगे। और मैं विक्रम आज आपके साथ लेकर आया हूँ सात जन फरवरी 2021 करंट अफेयर। तो आज के जो इम्पोर्टेंट करंट अफेयर की क्वेश्चन है तो दोस्तों आज हम के बारे में चर्चा करने वाले हैं। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों MP_POLICE कांस्टेबल भर्ती 2020 की जो मार्च में आपकी एग्ज़ाम है उसके लिए बहुत इम्पोर्टेंट जो है साबित होने वाली है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन है, जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत के शीर्ष सेलिब्रिटी एंडरसन कौन बने हैं? तो आंसर है विराट कोहली। दोस्तों विराट कोहली जो है जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत के शीर्ष सेलिब्रिटी एंडोर्सन बने हैं। इसके बाद देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, तो एंडी जेसी को किस कंपनी के सीईओ के रूप में नियुक्त करने की घोषणा की गई है? तो यह है अमेज़ोन। अमेज़ोन जो कंपनी है दोस्तों उसके सीईओ के रूप में एंडी जेसी को नियुक्त करने की जो कम जो है घोषणा की गई। इसके बाद देखिए कि नेक्स्ट क्वेश्चन, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है दोस्तों, उड़ान तारा नामक किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम कहाँ शुरू हुआ? तो यह है राजस्थान के धौलपुर। तो जो राजस्थान का धौलपुर जो शहर है और एक ज़िला भी है, तो वहाँ से उड़ान तारा नामक किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम शुरू किया गया। इसके बाद देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, तो चौरी चौरा शताब्दी समारोह का उद्घाटन किसने किया? तो यह है दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। जो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं उन्होंने चौरा चोरी जो कांड हुआ था उसके 100 वर्ष पूर्ण जो शताब्दी समारोह मनाया गया तो उसका उद्घाटन किया। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, सीबीआई के अंतरिम प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो प्रवीण सिन्हा। दोस्तों प्रवीण सिन्हा को जो है सीबीआई के अंतरिम प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया। इसके बाद भारत और अमेरिका के बीच युद्ध अभ्यास नामक सैन्य अभ्यास कहाँ आयोजित हो रहा है? तो यह है राजस्थान। दोस्तों जो भारत और अमेरिका के बीच जो युद्धाभ्यास नामक जो सैन्य अभ्यास जो चल रहा है तो वह भारत के राजस्थान में हो रहा है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तो क्वेश्चन है जायद पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो यह है एंटोनियो गुटेरस व लतीफ़ा इनजियातेन। जो एंटोनियो गुटेरेस व लतीफ़ा इब्न जियातेन जो है उनको जायद पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके बाद हाल ही में विक्रम सिंह बेदी को किस कंपनी के एमडी के रूप में नियुक्त किया गया? तो यह है गूगल क्लाउड। दोस्तों गूगल क्लाउड के एमडी के रूप में जो है विक्रम सिंह बेदी को नियुक्त किया गया। और सेकंड लास्ट क्वेश्चन आज का, हाल ही में बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो यह है अजय सिंह। दोस्तों अजय सिंह को जो है बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के तौर पर नियुक्त किया गया। और देखते हैं लास्ट क्वेश्चन आज का, किस देश ने रूसी कोरोना वायरस स्पुतनिक फाइव को मंजूरी दी है? तो यह है मेक्सिको। दोस्तों जो मेक्सिको ने जो है रूस की जो कोरोना वायरस की वैक्सीन जिसका नाम स्पुतनिक फाइव है तो उसको मंजूरी दी है। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा और आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। Thanks for watching, मिलते हैं नई अपडेट्स के साथ।